पूरा हो गया है फाल्टू का सपना वह भिक्रिकेट खेलने का जरा दीखिए किसे क्रिकेट के कपड़े बहन कर सिर पर हैलमिट हाथु में बल्ला लिये फाल्टू पहुँं गई है क्रिकेटे मिल्दान में चोक पर ज क्छके लगाने के लिए भर पहले तो सभी लोग तो फाल्दू के साथ है। पर नाम के ओपर एक कलम कलम लग गया है कि एक लोकल टूर्नमेंट है तो यह तो खेली सकती है तो बहुत मुश्किलों के साथ पाइनली उसे खेलने का चांस मिला गया है। तो बहुत दिनों बाद बल्ला उठाया था क्योंकि अभी तो कर्चें चला रही थी फाल्दू रौकी बनकर मितला उसमें पर फाल्दू ने कमपेरिटिवली बहुत अच्छा खेला है वो हमेशा इंब्रूफ करती रहती है। अब देखना होगा कि ये मैच खेल कर क्या फाल्दू अपने उपर लगे इलजाम को मिटा पाएगी और क्या सभी को ये यकीन दिला पाएगी कि वो एक अच्छी प्लेयर है। वहीं दूसरी और अयान के घर में सिधात और तनीशा ने मिलकर चली है चाल एक गेम खेलने की और खेल खेल में सभी घरवालों को दिया जा रहा है टास्क कभी अयान के पापा उसके मम्मी को घुटनों पर बैटकर फूल देकर प्रपोस कर रहे हैं। तो कभी उसके चाचा चाची कपल डांस कर रहे हैं। फिर भारी आई अयान की जहां अयान को सभी के सामने तनीशा को करना होगा किस लेकिन ये सुन्दे के साथ ही अयान महां से निकल जाता है। अयान की फीलिंग्स की कोई परवानी है। अभी बोला था कि मैं परिशान हूँ, कांसलर के पास भेजा और नेक्स डे पाटी कर ली, इन्होंने होली पाटी। अब फिर से घर पे कोई गेम में खेल रहे हैं, अयान is not interested at all। और कोई भी इंसान जो थोड़ा mentally, you know, disturbed हो या उसका ध्यान ना हो एक चीज़ पे तो ऐसे forcefully कराके doesn't help at all। तो वही आयान को यह है कि यार इन लोगों को मेरी तो पड़ी नी है। गेम केलनी है इनको और गेम में भी कहते हैं तनीशा को kiss कर। तो अगर करना ही होता तो effort पे थोड़ी चोड़के आता, honeymoon पे चला जाता ना। हाँ, तनीशा को बूरा तो लगा क्योंकि तनीशा अतने efforts डाल रहे हैं सब कुछ ठीक करने के लिए नाम तो आप जानते ही हैं, सास बहु और पेटिया।